मर्दों को हमेशा लगा कि औरत उनसे जीतना चाहती है और एक वक्त बाद वो तुम सही तुम सही कहके उन्हें टालने लगे जैसे वो कुछ भी कहें उन्हें समझने वाला तो क्या सुनने वाला तक कोई नहीं फिर हुआ ये कि इस्त्रियों ने बोलना जारी रखा क्योंकि आवश्यक था किन्तु फिर कभी अपने प्रेमी या पतियों से बाते नहीं की वे रही जैसे वो रहती आई थी अब तक अनसुनी और प्यासी प्यास एक दोस्त या हमसफर की जो उनका पक्ष सुनता मगर नचानी क्यों वो हर रिष्टे में एक वक्त बाद विदा ले गया काश आदमी समझते कि स्त्रियां जीतना नहीं चाहते बिचाती थी तुम उन्हें सुनते सही होने पर जुकते गलत होने पर डाटते पर तुम से मीठे बैर कुछ जगड़े और रूठना मनाना भी चाहते थी पर तुमने उन्हें टाल के बचाया अपना वक्त अपनी उर्जा और दिलाया एसास की वेवस एक अडचन है जिसके किनारे से तुम निकलके जाने कहां पहुंचना चाहते थे सच कहूं तो अगर तुम ये सत्य जानते भी जीतना नहीं चाहते अपितू तुम से हार जाना भी चाहती हैं चाहती है तुम्हें सुला करके अपनी गोद में सुलाना तो शायद ये दुनिया थोड़ी कम अदास होती नजाने कितनी इस्त्रियां अंसुनी मर गई होंगी लेकर दिल पर भार क्योंने सुनने वाला कोई नहीं अगर तुमने भी किया है ये अपराद तो तुम उन सब इस्त्रियों के दोशी हो